Hello students, welcome to your mathematics YouTube channel Maths Miracle.
S DJ.
Maths miracle की साइंस सेगमेंट में आज हम बात कर रहे हैं केमिकल इक्विलिब्रियम, क्लास 11th की सबसे खतरनाक चैप्टर, Physical Chemistry की सबसे खतरनाक चैप्टर केमिकल इक्विलिब्रियम, और उसके अंदर ये हमारा पांचवां लेक्चर जा रहा है जिसके अंदर हम आज बात करेंगे Le-Chaterial principal. स्टूडेंट्स, जैसा कि ये अंतिम वीडियो है इस लेक्चर की, तो वैसे ही आपको अंदाजा लग जाना चाहिए कि यहां पे हम ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके लिए करेंगे। Le-Chaterial principal क्या है, इसके इफेक्ट कहां-कहां होते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होते हैं। इसके अलावा इसी वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन क्या होता है, इफेक्ट ऑफ प्रेशर क्या होती है, और उसके अलावा इफेक्ट ऑफ, इफेक्ट ऑफ हम बात करेंगे आपको टेम्परेचर क्या होता है, है ना। और इसके अलावा स्टूडेंट्स हम एक दो न्यूमेरिकल्स करेंगे यहाँ पे, और न्यूमेरिकल्स करने के बाद इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त कर देंगे और केमिकल इक्विलिब्रियम को हम फाइनलाइज कर देंगे। आइए स्टूडेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन बड़ा ध्यान से देखते हैं क्योंकि Le-Chaterial principal इंपॉर्टेंट तो बहुत है, इंपॉर्टेंट तो बहुत है, बट ये जल्दी दिमाग के अंदर आता नहीं है। ये जो है जल्दी दिमाग के अंदर आता नहीं है स्टूडेंट्स। हम बात कर रहे हैं आपसे Le-Chaterial principal, बात करेंगे व्हेनेवर अ स्ट्रेस, ध्यान से सुन लो, whenever a stress that is temperature, pressure and concentration, whenever a stress that is temperature, pressure and concentration is applied on a system, is applied on a system, ध्यान से सुनो, जब भी आप टेम्परेचर, प्रेशर और कंसंट्रेशन को किसी सिस्टम पे अप्लाई करोगे तो वो इक्विलिब्रियम की तरफ शिफ्ट होने लगेगा। कहां शिफ्ट होगा स्टूडेंट्स? इक्विलिब्रियम की तरफ शिफ्ट होगा। दोबारा से सुन लो, whenever a stress that is temperature, pressure and concentration is applied on a system और इक्विलिब्रियम, then the equilibrium, ध्यान से सुनोगे, then the equilibrium will shift in the direction of neutralize. The effect of a stress is applied is called Le-Chaterial principle. बोलो क्या बोल रहे हो गुरुजी? सर ये बहुत डेंजरस चीज बता रहे हो। हाँ ये बिल्कुल खतरनाक बात है। कह रहा है देखो इसको आसान भाषा में समझो कि जब भी आप टेम्परेचर, प्रेशर और कंसंट्रेशन को किसी सिस्टम पे अप्लाई करोगे तो वो इक्विलिब्रियम की ओर शिफ्ट होने लगेगा और इक्विलिब्रियम की तरफ शिफ्ट होते के साथ ही वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, और जैसे ही वो न्यूट्रलाइज होगा उसी को आप बोलोगे, उसी को आप बोलोगे स्टूडेंट्स Le-Chaterial principal. क्या बोलोगे उसको? Le-Chaterial principal.
एक एग्जांपल देख लेते हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि देखो इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, सबसे पहला, पहली बात इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, कब इफेक्ट होगा टेम्परेचर पे, तो पहला बोलता है देखो दो बातें आती है इसमें, एक होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन और दूसरा होता है इंडोथर्मिक रिएक्शन। बड़ा आराम से, एक्सोथर्मिक रिएक्शन क्या होता है, इंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है, अभी बात करते हैं। देखो एक्सोथर्मिक अगर हिंदी में बात करेंगे तो आपके लिए हमने लिख रखा है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, और यह इंडोथर्मिक ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। आपको हिंदी वाले से बिल्कुल क्लीन समझ में आ रहा होगा। ऊष्मा क्षेपी बोले तो ऊष्मा का बाहर निकलना, हीट जनरेट होना, है ना। तो हम यहां बात करेंगे फॉर एक्सोथर्मिक के केस में, एक्सोथर्मिक के केस में कब, जब Le-Chaterial principal use होगा तब। ध्यान से सुनोगे, ऑब्जेक्टिव में यही क्वेश्चन आते हैं। ऑब्जेक्टिव में, नीट के पेपर में, मेडिकल के पेपर में, इंजीनियरिंग वाले में स्टूडेंट्स को यही आते हैं और आप उनको पता ही नहीं चलता ये कहां से आ गया। तो Le-Chaterial principal के केस में मैं आपको बता दूं कि एक्सोथर्मिक वाला जब रिएक्शन आएगा इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर में, तो जैसे ही इंक्रीज टेम्परेचर होगा तो बैकवर्ड रिएक्शन हो जाएगा। इसको नोट कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ऐसे ही जैसे ही एक्सोथर्मिक के केस के लिए बात करोगे आप, जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो वहां पे जैसे इंक्रीज टेम्परेचर होगा तो वो हो जाएगी आपको बैकवर्ड रिएक्शन, और जैसे ही टेम्परेचर डिक्रीज होगा तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल गया होगा वो हम फॉरवर्ड रिएक्शन बात करके खत्म कर देंगे। इसी तरह से जब इंडोथर्मिक की बात करेंगे, उष्मा शोषी अभिक्रिया की बात करेंगे, इसमें उष्मा क्या होता है, अंदर ही अंदर सोचता है, यानी कि सोख लेता है। तो ऐसे केस में हम बात करेंगे इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर, जैसे इंक्रीज होगा टेम्परेचर कब, इंडोथर्मिक के केस के लिए, इंडोथर्मिक रिएक्शन में, तो आपका फॉरवर्ड रिएक्शन हो जाएगा स्टूडेंट्स, और डिक्रीज होगा तो क्या होगा, बैकवर्ड रिएक्शन, है ना। तो दोनों बातें, जो दो बातें यहां हो रही है, दो बातें यहाँ, ये दोनों हैं आपस में एक दूसरे का वाइसा वर्सा है, है ना। ये होगा तो वो नहीं होगा, वो होगा तो ये, ये होगा। तो ये चीजें आपको बड़ा माइंड में रखनी है। आपको, आपको अब नोटबुक में, ऑब्जेक्टिव वाले नोटबुक में इसको बढ़िया से सेट करके रखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन में जब आप आता है तो एक्सोथर्मिक में पूछा जाता है कि एक्सपो, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में, आ, टेम्परेचर का इफेक्ट अगर ज्यादा होता है, इंक्रीज होता है तो क्या होता है, तो आप लिख नहीं पाते उस वक्त, आप फॉरवर्ड की जगह बैकवर्ड मार देते हो और बैकवर्ड की जगह फॉरवर्ड मार देते हो, क्योंकि कंसेप्ट क्लियर नहीं होता। तो यहां पे मैं ये आपको, आपसे, अ, वो गुजारिश करता हूं कि दोनों पॉइंट्स को बड़े अच्छे तरीके से लिखिएगा, है ना। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इफेक्ट ऑफ प्रेशर। अभी हमने क्या बात किया था, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, और उस पर हमने एक्सोथर्मिक और इंडोथर्मिक बात करी थी। अब हम बात कर रहे हैं, आराम से देखना है, हड़बड़ी तो जरूरी नहीं है। Effect of pressure, increase in pressure, अगर प्रेशर बढ़ता है तो क्या होता है, reaction will take place in the direction में less number of moles present. देखो ना, जहां पे कम से कम, जहां पे कम से कम मॉलिक्यूलर मोल्स प्रेजेंट होंगे, मोल्स प्रेजेंट होंगे, वहीं पे प्रेशर इंक्रीज होगा।
तो वैसे केस में रिएक्शन क्या हो जाए, take place in the direction when the number of moles present shift हो जाएगा ना। डिक्रीज क्या होगा, वहां पे क्या होगा, इंक्रीज होगा। अब यहाँ डिक्रीज होगा, डिक्रीज होगा तो क्या बातें बनेंगी, उल्टा बातें हो जाएंगी। देखो reaction will take place in the direction of, in the direction where greater number of moles are present, greater number of moles are present. Decrease में ग्रेटर होना चाहिए मोल्स और इंक्रीज में लेस देन होनी चाहिए, है ना। कब, जब प्रेशर किसी रिएक्शन पे पड़ता है तब, है ना। तो यहां पे आप एग्जांपल देख सकते हैं, N two plus three H two, N two plus three H two, reversible reaction two N H three plus heat, है ना। High pressure favour the formation of N H three. जितना ज्यादा, अ, अ, जितना ज्यादा आपका प्रेशर बढ़ेगा एन एच थ्री के फॉर्मेशन के लिए उतना ही फेवर करेगा वो, है ना। अब हम बात करेंगे effect of concentration. Students, high pressure जितना ज्यादा बढ़ेगा उतना ही फेवर होगा एन एच थ्री को बनाने में, है ना। तो अब हम बात करेंगे थर्ड और लास्ट कंडीशन है हमारे पास, इफेक्ट ऑफ कंसंट्रेशन। देखिएगा, increase in the concentration of reaction तो होगा फॉरवर्ड रिएक्शन। ऑब्जेक्टिव में एकदम रामबाण समझो स्टूडेंट्स, रामबाण, क्योंकि जैसे ही कंसंट्रेशन इंक्रीज करेगा तो रिएक्शन कैसा हो जाएगा, फॉरवर्ड रिएक्शन। फॉरवर्ड बोले तो लेफ्ट टू राइट। स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे decrease in concentration of reaction. अगर कंसंट्रेशन डिक्रीज करता है तो क्या होगा, बैकवर्ड रिएक्शन हो जाएगा, है ना, बैकवर्ड रिएक्शन हो जाएगा। अब देखो फॉर्मेशन ऑफ एन एच थ्री की कंडीशन के लिए क्या-क्या चाहिए होगा, लो टेम्परेचर, यानी मीनवाइल अगर आप बात करोगे तीनों चीजों में कि हमारा कंसंट्रेशन क्या होगा, हमारा टेम्परेचर क्या होगा, हमारा प्रेशर क्या होगा अमोनिया के केस के लिए, जो कि हमने एग्जांपल तीनों में सेम ही लिया है, है ना। तो आपके पास अगर मीनवाइल शॉर्ट में बोला जाए तो आप बोल सकते हो कि अमोनिया के फॉर्मेशन के लिए जो ट्रिपल टिक बातें हो रही हैं वो है लो टेम्परेचर चाहिए, हाई प्रेशर चाहिए, increase in concentration of H two और हाई टू चाहिए, एन टू, है ना। एन टू और एच टू का जो कंसंट्रेशन होगा होना चाहिए वो बहुत ही ज्यादा होना चाहिए। तो क्या होगा, अमोनिया का फॉर्मेशन के लिए फेवरेबल कंडीशन हो जाएंगे, है ना। अमोनिया के फेवरेबल कंडीशन के लिए आपसे पूछ सकता है कि what is the favourable condition for ammonia, for formation of ammonia. तो आप क्या लिख सकते हो कि low temperature, high pressure and या फिर as well as increase in concentration of H two and N two, इन दोनों की कंसंट्रेशन ज्यादा होनी चाहिए, हाई प्रेशर होनी चाहिए, टेम्परेचर लो होनी चाहिए। तो बहुत ही आसान तरीके से आपको समझ में आए होंगे। अच्छा स्टूडेंट्स देखो, अभी तक जो हमने बात करा था केपी केसी का रिलेशन, उसके अलावा हमने, आ, प-, कंसंट्रेशन हमने बात करी है, फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया के लिए बात करी है। कुछ न्यूमेरिकल्स हैं है ना। तो ये न्यूमेरिकल्स आपको जरूर करके जाने चाहिए अपने पेपर में। हमारे पास तीन न्यूमेरिकल हमने लिखे हुए हैं आपके लिए, और ये तीनों, ये तीनों यकीन मानो स्टूडेंट्स, ये नीट के पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आए हुए, डिटो सेम क्वेश्चन छपे हुए हैं, है ना। 2014, 2015 यानी 2014 और 2015 में ये क्वेश्चन नीट के पेपर में आए हुए हैं। तो आप देखिए, एक बार देखिए जरा कितना आसान था, लेकिन स्टूडेंट शायद कर पाए हों। At pressure of 2 atom and 673 Kelvin, the volume of Kp for the reaction N2 plus 3S2 reversible reaction 2NH3 is इतना, then find the value of Kc। और उसमें न्यूमेरिकल वैल्यू दे रखा है, C की वैल्यू दे रखी है 0.082, है ना, और ये इसके यूनिट है, ये इसके atom kelvin minus one, molecular minus one और ये क्लोन मिनट माइनस वन। ओके, तो आपके पास जो फॉर्मूला है स्टूडेंट्स, फॉर्मूला क्या होता है, KP equal to KC RT to the power del N, है ना। डेल एन की वैल्यू क्या होती है, तो प्रोडक्ट की वैल्यू में से रिएक्टेंट की वैल्यू को माइनस करेंगे, उसको हम डेल एन लिखते हैं। तो प्रोडक्ट में यहाँ क्या है स्टूडेंट्स, देखो यहाँ पे प्रोडक्ट में क्या है 2, तो 2 माइनस यहाँ पे 3 और 1 तो 4, तो 2 माइनस 4 तो 2 minus 4 will be minus two, है ना, माइनस टू आ गया, माइनस टू आ गया। अब आप क्या करो, पुटिंग द वैल्यूज, अब सबकी वैल्यू पुट करो। डेल एन की वैल्यू कितनी गिवन है, डेल एन की वैल्यू ये रहा 1.64 into ten to the minus four. K C आपको पता ही नहीं है, what is the value of K C मांग ही रहा है आपसे, है ना। केसी आर टी की वैल्यू क्या है, आर टी की वैल्यू ये रहा, है ना, आर टी की वैल्यू ये तो है zero point eight, zero point zero eight two, zero point zero eight two one, zero point eight two one, है ना, और इंटू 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 ये हो गया आर। और टी की वैल्यू क्या है स्टूडेंट्स, टेम्परेचर की वैल्यू इन्होंने दे रखा है 673 केल्विन। देखो देखो दोबारा से देखो स्टूडेंट्स, are del N की वैल्यू, केपी की वैल्यू इन्होंने दे रखी है, केसी आपसे मांग रहा है, आर की वैल्यू, आर की वैल्यू यहां रही है, ये, ये दे रखा है इन्होंने आर की वैल्यू, और, अ, इसके बाद है आपका आर टी टेम्परेचर यहां से 673 केल्विन है, और उसका पावर आपको देना है 2, दे दिया आपने। अब बस सॉल्यूशन करना रह गया और आप, आपका आंसर है। देखो इसको तो ऐसे लिख दिया आपने चुपचाप, केसी तो केसी है, ये माइनस टू होने की वजह से टोटल फंक्शन को हम नीचे लेके चले गए और सेम ही लिख दिया है ना, सेम लिख दिया। अब इन दोनों को उठा के मल्टीप्लाई कर देंगे, देखो तो केसी यहीं रह गया, इसको उठा के इससे मल्टीप्लाई किया तो टे इतना 4 और ये नीचे वाला टू द पावर 2। अब जब अप्रॉक्स सॉल्यूशन करोगे स्टूडेंट तो zero point five double zero seven ये आपका केसी का रिजल्ट आ जाएगा, है ना, zero point ओह शायद आपको दिखा नहीं। तो देखो केसी की वैल्यू ये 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 वाला, ये तो पूरा का पूरा यहाँ रखा हुआ है, और इसके बाद इस वाले को हमने मल्टीप्लाई करके लिख दिया। जब सॉल्यूशन करेंगे तो ये आपका रिजल्ट आ जाएगा zero point five double zero seven, है ना, जो कि आपका आंसर है, है ना, यही आपका आंसर है। इसी तरह से आप ना एक क्वेश्चन और करेंगे। ये यहाँ पे देखिए P C L three plus C L two reversible reaction P C L five, और वैल्यू दे रखी है K C equal to twenty six at two fifty degree Celsius पे, फाइंड के पी मांग रहा है और आर की वैल्यू दे रखा है, आर की वैल्यू दे रखी है। तो टू फिफ्टी डिग्री सेल्सियस तो टेम्परेचर है और उसमें टू सेवेंटी थ्री डिग्री आप डालोगे तो कैल्विन में आ जाएगा, हो जाएगा ना स्टूडेंट्स। तो फॉर्मेशन के पी बराबर फॉर्मूला लिख दिया, के पी के सी की वैल्यू दे, दे रखी है ट्वेंटी सिक्स, आर आपके पास पता है क्या, आर आपके पास पता है क्या, आर आपके पास पता है ना, ये रहा zero point zero eight two one, zero point eight two one. और देखो ना आर टी, टी टेम्परेचर यही तो है, टी टेम्परेचर है five two three, five two three to the power minus one, है ना। तो माइनस वन कैसे हुआ स्टूडेंट्स, क्योंकि देखो P C L five one है और इधर वन और वन टू हो गया, तो वन माइनस टू करोगे तो माइनस वन हो जाएगा। तो रिलेटिव वैल्यू पे, रिलेटिव वैल्यू पे इसको ये वैल्यू आप चढ़ा दोगे। अब जब सॉल्यूशन करना रह गया तो सॉल्यूशन के लिए जब आपको के पी की वैल्यू निकालनी है तो देखो ये यहाँ पे माइनस है ना, माइनस होने की वजह से ट्वेंटी सिक्स अपॉन में नीचे में चला जाएगा। तो अब हम नेक्स्ट देख सकते हैं आपके पास यहाँ पे है ना, जब आप देखोगे स्टूडेंट्स तो 26 अपॉन दिस, और जब इसको सॉल्यूशन करोगे, डिवाइड करोगे तो zero point eight, uh, zero point six one जो कि आपका आंसर है। बहुत ही आसान सा आंसर है, बस प्रैक्टिस अगर दो बार तीन बार और चार बार कर देंगे तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। The last question of this exercise, एक और न्यूमेरिकल, और इस पूरी चैप्टर को, इस पूरे एक्सरसाइज को हम यहीं पे फिनिश करेंगे केमिकल इक्विलिब्रियम को। क्या है उसमें एक, एक और एक्सप्रेशन, एक और इक्वेशन से हम आपको बता देते हैं। S O two plus one by two O two reversible reaction S O, S O three और टू एस ओ थ्री। ये देखो कभी कभी डबल रिएक्शन वाले भी आ जाते हैं ना, इतना आगे बढ़ेंगे फिर इसी को तोड़ेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। तो देखो ऐसे में यहाँ पे बोलता है के वन बराबर के टू होगा क्या, या फिर के वन बराबर के वन बाई के टू होगा क्या, या फिर थर्ड जो ऑप्शन है के बराबर one by root under K, root under K G K two होगा क्या, या फिर ये है के बराबर वन बाई के टू का होल स्क्वायर होगा क्या। ये चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा पूछता है। तो चलिए फॉर्मूला हम अपने हिसाब से ही सेट करेंगे जैसे हमें आता है। यहाँ से हम के वन बात करेंगे, के वन की बात करेंगे तो एस ओ थ्री ये राइट साइड वाला अपॉन ये दोनों का नीचे, इसका पावर नीचे पीछे में बटा है तो उस पावर में चला जाएगा one by two, equation first हो गया। अब के टू की बात करेंगे, देखो इस राइट साइड में क्या है S O two O two है ना, एस ओ टू का पावर पीछे वाला टू, पावर पीछे वाला two, C O two O two के पीछे कुछ है नहीं तो वन है तो वन ही रख दिया। अब यहाँ पे देखेंगे S O three, S O three के पीछे क्या है टू है तो टू का पावर टू हो गया ना भाई, तो ये के टू हो गया, के वन हो गया। अब हम क्या करेंगे, आ, रिवर्सिंग एंड टेकिंग रूट्स। अब देखो रिवर्स करके टेकिंग रूट्स कर देते हैं, तो रूट करोगे तो क्या मिलेगा स्टूडेंट, जरा ध्यान से देखिएगा इस स्टेप को, है ना, स्टेप को ये जरा स्टेप को जरा ध्यान से देखेंगे ये स्टेप अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि K2 को हमने क्या करा स्टूडेंट्स, K2 को ये जो है ना, पहले तो इसको रिवर्स करा, ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर, और उसमें रूट ले लिया। तो रूट जब लेंगे हम तो ये तो स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और ये नीचे जाएगा, तो SO2 आपका नीचे बच गया, देखो ध्यान से देखो। और O2 में क्या करा हमने, पहले तो नीचे करा तो O2 आ गया, और इसमें री-, अ, रूट चढ़ा दिया, रूट चढ़ाने का मतलब वन बाई टू चढ़ गया है ना। और नीचे देखो, अगर इसको नीचे वाले को हम, अ, नीचे ले जाएंगे तो वो चला जाएगा ऊपर, तो SO3 ऊपर चला गया है ना। और इसका हमने रूट ले लिया, रूट होने की वजह से क्या होगा, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, है ना। रूट से, रूट से स्क्वायर कैंसिल होता है ना स्टूडेंट, तो कट गया, क्या टेंशन क्या ले रहे हो। तो देखो अब जब आप करोगे तो ये पूरी की पूरी फंक्शन ऐसी आ गई, आ गई ना। और इसको हमने करा लेफ्ट हैंड में तो one by root, root under, root under K two मिल गया, मिल गया कि नहीं। अब देखो, अब जरा समझना बात को, अब जरा समझना ये वाली बात क्या है। देखो यही तो इक्वेशन वन है स्टूडेंट्स, आप देखो ना ध्यान से, S O three, S O three, S O two, S O two, O two का पावर हाफ, ओ टू का पावर हाफ, तो इसी को हम क्या बोलेंगे, के वन, है ना। तो अब जब हम के वन निकालेंगे स्टूडेंट्स तो के वन बराबर क्या होगा, one by root under, root under K two, one by root under K two. तो आपका जो आंसर हुआ स्टूडेंट्स वो कौन सा हुआ, कौन सा हुआ स्टूडेंट्स, तो थर्ड, आपका थर्ड इज योर आंसर। आप यहां देख सकते हैं हमने थर्ड लिखा हुआ है ना, ये थर्ड जो है आपका आंसर है। तो दोस्तों हमने आपके लिए पूरा केमिकल इक्विलिब्रियम का ये पूरी की पूरी वीडियो बना दी, आपको अपलोड कर दिया। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो उम्मीद करूंगा आपको फोर मार्क्स के लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। बहुत ही आसान तरीके से Maths Miracle आपको समझाया है, आपको बताया है, और आपसे उम्मीद भी कर रखा है कुछ कि आप सब्सक्राइब शेयर अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए, है ना। Maths Miracle लगातार ऑब्जर्व कीजिए, सुबह शाम जब भी टाइम मिले Maths Miracle पर आइए, क्योंकि ये वीडियो यहाँ Maths Miracle का तो यूट्यूब चैनल है, वो कभी भी आपको, कभी भी आपको निराश नहीं करेगा। Maths Miracle सर की गारंटी है, आप आएंगे तो जरूर कुछ न कुछ दे के ही भेजेंगे। तो बस दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
Sorry ass DJ.